इस सवाल को देखें, यदि छे माही चक्रविद्धी ब्याज, मतलब छे माही चक्रविद्धी का मतलब क्या हुआ, हर छे महिने के बाद कितना ब्याज होगा calculation क्या जाता है, देखो चक्रविद्धी ब्याज साधारंत वार्शिक होता है, ठीक है ना हमारे देश में, तो जब साधारन बयाज हो चक्रविद्धी बयाज हो एक साल जब complete हो जाता है जब 12 महिना 35 दिन complete हो जाता है उसके बाद बयाज का calculation होता है लेकिन कभी कभी यह ऐसा भी होता है कि पहले ही बोला जाता है कि भाई 6 महीं चक्रविद्धी बयाज हो मतलब 180 जैसे खटम हो जाएगा उसके 181 दिन में हम ब्याज का calculate करेंगे और उस ब्याज की राशी को हम जमा कर देंगे अब देखो वैसे cases में क्या होगा वैसे cases में दो चीज़ होता है उसके उपर ध्यान दे रहा होगा यह 6 माही बोला है ठीक है न यह 6 माही बोला है इस पर ध्यान दीजिएगा और देखिए ब्याज जो है 20% है ठीक है तो 20% का ब्याज यहाँ देखिए हमने क्या लिया हुआ है 10% 6 माही मतलब साल में दो बार तो 20% के जगा पे 6 माही में यह 10% हो गया अब बोलता है 18 माह अब समय क्या सीमा देखिए यहां 18 माह है ठीक है अब इस 18 माह क्या चेंज हो जाएगा देखो 18 माह मतलब हम 3 साल पकर रहें क्यों हम क्यलकूलेशन में 3 साल पकर रहे हैं 6 महिना करके 18 महिना कितना होगा 18 महिने बटे 6 तो बड़ाबर क्या होगा करने का तरीका है यह हो या फर्मुला मेथड हो जो भी हो हम सलाना कर रहे थे अब ये क्या हो गया तो हम इसको equivalent to तीन साल बोल रहे है मतलब यह somka 6 तीन साल नहीं है समकच्छ है तीन साल का तो हम उसी तरह देखो मेरा 3-3-1 ही फर्मूला है न तीन साल का यह 18 मा था लेकिन 18 मा क्या हो गया यह 3 साल हो गया अगर यही चीज एक साल बोला होता है यह 18 मा के जगा पे हम अगर मेरे को 12 मा बोलता तो क्या होता अगर ये बारा माह बोलता तो क्या होता तो बारा माह मतलब छे माह करके दो बार होता तो मैं दो साल का मैं calculation करता है और दो साल का calculation में हमारा formula क्या है आपको पता है हमारा formula 2-1 है है ना तो 2-1 पे हम calculation को करते है अगर ये 6 माही ठीक है ना ये अगर 6 माही आपका तीमाही हो जाता तो क्या होता देखिए इन चीजों को ध्यान रखना होगा और ये काफी आवर्शक है आगे के सवाल है मैं सारे सवाल को नहीं करूंगा एक ही बार समझाओंगा उसी से समझना है आपको अगर ये तीमाही हो जाए ये छेमाही के जगा तीमाही हो जाए तो फ और 18 मा को हम क्या पकरते तो 18 मा है बटे 3 तो मेरे को 6 साल जैसे ये सवाल आएगा नहीं कि 6 साल का कभी चक्रविद्धी नहीं पुछा जाता है मैं जस्ट ऐसे ही एक आपको बताने की इसमें कर रहा हूं कि ये क्या होता क्या का पड़िवर्तन हो जाते तो इन्हें दिमाग में जरूर रखेंगे बाद बाकी तो वही है कि हमने 20 परसंट के जगा पे 10 परसंट लिया 331 है जो आप जानते हैं अभी तक हमने चर्चा किया वही लगाया गया है तो यहां पे ब्याज मिजे को 3310 रुपया मिल गया मुलधन जो 10,000 रुपया यहां बोला हुआ है तो हमने मुलधन को यहां 10,000 रुपया जोड दिया तो मिस्र धन जो है 13,310 रुपय हो गया तो आशा करता हूँ इस सवाल के सारे पहलूओं को आप समझ गए हैं और इसका नोट्स बना कर रखें क्योंकि यह इस पर बहुत सारे सवाल आपको मिलने वाले हैं और इन सवालों को सही रुप से करने के लिए आपको नोट्स बनाने की काफी ज़ुरत है तो आशा करता की चीज़ें आपके पास संपुन रुप से क्लियर हो चुका होगा